नमस्कार, आज हम एक बढ़िया से पकौड़े की रेसिपी लेकर आए हैं जो हम बिना बेसन के बनाकर तैयार करेंगे और अंदर से बहुत ज़्यादा फूले फूले होंगे, ऊपर से क्रिस्पी होंगे, एक अलग सा टेस्ट होता है इनका। आलू के पकौड़े बनने वाले हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं, तो आप रेसिपी को पूरा देखें और रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। पकौड़े बनाने के लिए ये 200 ग्राम आलू लिए हैं, आलू को उबाल कर छील कर ले लिया है। चार ब्रेड स्लाइस लिए हैं, इनको इस तरह से पानी से निचोड़ कर पूरी तरह से पानी हटा देंगे और बॉल में डाल देंगे। अब इसमें दो हरी मिर्च काट कर डालेंगे, ये थोड़ी सी कमियाँ ज़्यादा आप कर सकते हैं, बारीक काट कर हमें इसे डालना है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है। थोड़ा सा चावल का आटा डालेंगे, चार चम्मच यहाँ पर चावल का आटा डाल रहे हैं। ज़्यादा चावल का आटा इसमें नहीं डालना, बहुत ज़्यादा कुरकुरे हो जाते हैं पकौड़े। थोड़ी सी हल्दी पाउडर और चौथाई चम्मच मिर्च डाल रहे हैं। मिर्ची आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी अजवाइन क्रश करके डाल देंगे। हल्दी पाउडर से बढ़िया कलर आ जाता है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। अब सभी चीज़ों को मिला लेंगे। आलू को मैश करते हुए हमें इन्हें मिलाना है। आलू को ज़्यादा भी मैश नहीं करना, ये नहीं कि बिल्कुल ही आलू ना दिखें, थोड़े थोड़े आलू जो है दिखने चाहिए, बहुत छोटे छोटे से। ये देखिए सभी चीज़ें आपस में मिल चुकी हैं। अगर ज़रूरत पड़े तभी आप इसमें पानी डालें, नहीं तो पानी ना डालें। इस तरह का बैटर हमने बनाकर तैयार कर लिया है। बैटर मसाले आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़े से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बैटर बनकर तैयार है। अब पकौड़ों को फ्राई करने के लिए हम तेल गरम करेंगे। तो एक पैन में हम कोई भी खाने वाला तेल गरम कर लेंगे। हमें तेल को तेज़ गरम करना है और इस तरह से हाथ में बैटर लेंगे और इनके छोटे छोटे पकौड़े जिस तरह से हम कोई बरी वगैरह तोड़ते हैं उस तरह से हम इन्हें बना लेंगे। पकौड़ों को चार या पाँच मिनट तक बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे और गैस को हमने लो मीडियम पर कर रखा है। ज़्यादा तेज़ गैस में हमें नहीं सेकना। डालते समय हमने जो है तेल को तेज़ गरम किया था, लेकिन बाद में हमने उसको जो है लो मीडियम कर दिया था। ये देखिए पकौड़े गोल्डन ब्राउन हुए नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल बढ़िया क्रिस्पी होकर सीख चुके हैं। अब हम इनको तेल हटाते हुए निकाल लेंगे। तो एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के पकौड़े जो बचे हैं उन्हें भी इसी तरह से सेक कर तैयार करेंगे। पकौड़े हमने सेक कर तैयार कर लिए हैं, इनको सर्व कर लेते हैं। इनको आप चाहें तो टी टाइम में या फिर सुबह के नाश्ते में भी इन्हें बना सकते हैं और किसी भी सॉस या चटनी के साथ इसे खाया जा सकता है, चाय के साथ भी इसे खाया जा सकता है। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बिल्कुल अलग तरीके का इनका टेस्ट है। तो आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और आज हमने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है इसी तरह की अमेजिंग और आसान रेसिपीज़ के लिए जो आपको पसंद तो आएंगी और आपके टेस्ट को भी बेहतर बनाएंगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार, धन्यवाद।